हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo X100 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फोन में नेटवर्क की प्रॉब्लम आती है ना, तो इसकी सॉल्यूशन के लिए आपको करना क्या है। देखिए सबसे पहले तो आपके मोबाइल फोन का जो सिम कार्ड होता है ना, सिम कार्ड को मोबाइल से बाहर निकाल के उसे सिम ट्रे पर दोबारा से अच्छे से लगाना है। ध्यान रखिएगा, सिम कार्ड को जो है सिम ट्रे की स्लॉट वन में लगाना है, उसके बाद फोन के अंदर डाल देना है। इससे नेटवर्क की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाती है। ठीक है, अब देखिए अगला काम करना क्या है, आपको मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है फोन की नेटवर्क सेटिंग कभी कभार ठीक से काम नहीं करती है, जिसके कारण हमारे फोन में नेटवर्क की प्रॉब्लम आती है। ठीक है, तो मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड रीसेट ऑप्शन शो होता है, रीसेट ऑप्शन पे टैप करना है। आपका मोबाइल फोन आपको डायरेक्टली सेटिंग में लेकर आएगा। रीसेट ऑप्शन की सेटिंग आपको टैप करनी है। इसके अगले पेज में सबसे ऊपर ये reset wifi mobile and Bluetooth पे टैप करना है। आप ये जो तीन सेटिंग देख रहे हैं ना, वाईफाई, मोबाइल डेटा, ब्लूटूथ, ये तीनों सेटिंग आपकी मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग के साथ रीसेट हो जाती है। आपको नीचे की साइड इसे रीसेट सेटिंग का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पर अपने मोबाइल फोन का स्क्रीन लॉक एंटर करना है। इसके बाद आपको इसे राइट क्लिक करना है। आपको नेक्स्ट पेज में सबसे नीचे रीसेट सेटिंग का ये ऑप्शन दोबारा टैप करना है। आपको नीचे लिखा हुआ आ जाता है network setting have been reset. इस तरीके से आपको है ना मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देना है, जिससे आपके मोबाइल फोन की जो नेटवर्क की प्रॉब्लम होती है ना वो आपकी सॉल्व हो जाती है। ठीक है ना। अब देखिए अगला काम करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फोन को ना रीस्टार्ट करना है। इसके लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से थोड़ी देर तक दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा ये वाला, इसमें रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका mobile phone automatic switch off हो जाएगा। फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है। ठीक है, अब देखिए अगला काम करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। पहले तो आप मोबाइल फोन का इंटरनेट आप चालू कर लीजिए। ठीक है, इसके बाद मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में नीचे आएंगे ना तो आपको ये ऑप्शन मिलता है सिस्टम अपडेट का, इसे टैप करना है। तो आपको जो है ना इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके मोबाइल फोन की नेटवर्क की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला काम करना क्या है, आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं तब आपको मोबाइल फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज बिल्कुल नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फोन का ना सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। ठीक है, सेटिंग पेज के अंदर आपको सबसे ऊपर की साइड सर्च आइकन का ये ऑप्शन आपको टैप करना है। अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर ये सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, जैसे रीसेट लिखा हुआ है तो आपको नीचे की साइड रीसेट ऑप्शन शो होता है, रीसेट ऑप्शन पे टैप करना है। आपका फोन आपको डायरेक्टली सेटिंग में लेकर आ जाएगा। रीसेट ऑप्शन की सेटिंग टैप करनी है। इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे की साइड ये erase all data factory reset का ये ऑप्शन टैप करना है। ठीक है, इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फोन की नेटवर्क की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम पहले करने हैं, उसके बाद फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो दोस्तों इस वीडियो में मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने से आपके फोन की नेटवर्क की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है।